सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? मेरा नाम है हार्दिक और welcome back to GTA five. और जैसा कि आप सब लोगों को याद होगा, लास्ट वाले एपिसोड में मैंने जिमी को बता लिया था, बट ट्रेसी और अमेंडा अभी भी गायब है। तो आज के इस एपिसोड में क्या मैं ट्रेसी और अमेंडा को ढूंढूंगा, अब वो तो गेम खेलते खेलते पता चलेगा। बाय द वे अभी बहुत सारी चीज़ें करनी है मुझे, जैसे कि सबसे पहले तो मैं स्टोर पे मार्क लगा लेता हूँ। मुझे आज अपने ये जो हमारा सीक्रेट हाउस है जहाँ पे ज़ॉम्बी नहीं आ सकते, वहाँ के रिसोर्सेज चाहिए होंगे। यहाँ इस जगह के लिए मुझे थोड़े बहुत रिसोर्सेज चाहिए होंगे। तो मैं अभी बाहर निकलता हूँ और सामने ही ज़ॉम्बी है। वाह, फूटी किस्मत। चलो कोई नहीं, बाजू में कार है और मैं इसमें बैठ भी गया, पर अभी पहले कार चला के तो देखने दो। ये कार भी नहीं चल रही। वाह, पाग, पागल कार कहीं के, एक तो दिमाग ख़राब हो रहा है। कार में एक बुलेट मार लूँ, पर बुलेट की कमी के चक्कर में नहीं मार सकता। चलो अभी देख लेते हैं इन्वेंट्री में कुछ है क्या। वी, व्हीकल रिपेयर किट भी नहीं है यार मेरे पास। मेरी किस्मत कितनी बेकार है अभी। वैसे मुझे बहुत सारा सामान चाहिए होगा ताकि मैं ये जगह को पूरी तरीके से सेव कर सकूँ। मतलब जैसे सामने आसपास ज़ॉम्बी घूम रहे हैं ना बिना फालतू में, वैसे नहीं घूमने चाहिए। पर ठीक है, अभी मैंने सप्रेसर लगा लिया तो मैं मारूंगा तो मेरी गन ज़्यादा आवाज़ नहीं करेगी। तो इन सबको मार देता हूँ जल्दी से यहाँ से। आओ, हेड पड़ेगा सब में, एक एक करके, एक एक करके, एक साथ नहीं आना, एकदम एक एक करके आना। ओके, अब जल्दी से इन लोगों को लूटते हैं और इसमें से एक रिसोर्स मिली और ये सामने वाला एक और है, इसमें से एक और रिसोर्स मिली। वो नहीं, इसमें से चार रिसोर्स मिली। अच्छी बात भाई, देख एकदम से मत आया कर। अभी मेरी गन में एमो है तो मैं डायरेक्ट मार सकता हूँ, इतना समझ लो तुम लोग। पता नहीं है तुम लोगों को कि कितना पावरफुल हूँ मैं। बाय द वे यहाँ पे अभी इस तरफ चलते हैं हम। और गाइस मुझे एक और बात का ध्यान रखना होगा कि शाम होने से पहले मैं वापस आ जाऊँ, क्योंकि शाम होने के बाद ज़ॉम्बी और मारने लगते हैं। ऑल राइट गाइस, हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं, पर बहुत सारे ज़ॉम्बी है तो मैंने अभी अपनी गन निकाल लिया। हो सकता है एक आध ज़ॉम्बी मेरे सामने आके भाग भाग के आ जाए और मुझे उसके सर पे एकदम गोली हेडशॉट मारना पड़े, इसीलिए मैंने अपनी गन हाथ में लेके रखा हूँ। अभी ये जो सामने स्टोर दिख रहा है, मुझे यहीं पे आना था और अभी इस स्टोर से सामान भी लेना है हमें, बट मैं इसके अंदर जाऊँगा कैसे, ये तो लॉक है। ये बहुत बुरी स्थिति है। आई थिंक मुझे कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा। ऑल राइट गाइस, अभी मैं अपना वन लाख I Q लगा के इसके ऊपर कूदने जा रहा था और मैं पहुंचने वाला था। मतलब मेरा वन लाख टू थाउजेंड वाला I Q सही है। मुझे एक और बार कूदना, अंदर घुस जा माइकल जल्दी से। ओके, अब जब तक नहीं लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और माइकल भैया की कभी हार नहीं होती। माइकल भैया की जय हो। अंदर घुस जा, घुस जा, बच गया यार। माइकल के हाथ से बहुत गंदे लगने वाले हैं, मतलब बहुत गंदे लगेगी इसे, तेज तेज काट से सर फूट रहा है बेचारे का। पर मैं अंदर पहुंच चुका हूँ एकदम सिंपली। मैंने बोला था ना, no one is better than Michael भैया। अब जल्दी से यहाँ से रिसोर्सेज मतलब अपना सामान लेते हैं।
ऑल राइट गाइस, बताने की ज़रूरत नहीं है मेरी स्थिति क्या है। सामने इतने सारे ज़ॉम्बी आप लोगों को ही दिख रहे होंगे, पूरे गेट में ऐसे जगह घेर के रखे। मैं भाई जी टी ए फाइव खेल रहा हूँ, लाइफ इज़ स्ट्रेंज नहीं, लाइफ इज़ स्ट्रेंज में थोड़ी ना, वॉकिंग डेड थोड़ी ना खेल रहा हूँ मैं। दिमाग ख़राब है, रुक जाओ। अच्छी बात है वो तो मैंने अपनी राइफल लेकर आ गया था, तो अभी है मेरे पास, तो मैं इन सबको मार सकता हूँ आराम से। पर देखो अभी तो बेचारे को लोगों की वाट लगेंगे और मैं यहाँ से बहुत सारे रिसोर्सेज भी कलेक्ट कर सकता हूँ। एक और बात, मतलब ये मेरे लिए एक अच्छा हो गया ज़ॉम्बी आए, बट मैं निकलूँगा कैसे मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि देखो एक बार में ये जंप मारता नहीं है माइकल, तो मुझे थोड़ा तो टाइम लगेगा। हो भी सकता है कि मेरी भी लाश बिछ जाए फ्रैंकलिन की तरह। जंप लगाने का टाइम और थ्री टू वन में पहुंच गया, पहुंच गया, पहुंच गया, सेफली बाहर पहुंचा हूँ। सिर्फ कोई मारी हो मत, मैं पहले ही बोल दिया मत्थे पे मारूंगा, बहुत गंदा वाला। रुक जाओ, मना कर रहा था ना, ऐसे ऐसे मानते नहीं है ये लोग। रुक जाओ यार, अभी मैं सेफ नहीं हूँ, वरना मैं इन लोगों को पेलूंगा। रुक जाओ, एक हाथ पे तो गोली पड़ेगी, तू निकल। अभी मुझे यहाँ से, मैं सोच रहा हूँ ना, पहले मैं ये इस तरफ से ऊपर चले जाता हूँ और ऊपर जाऊँगा ना तो देखो ये मेरे पीछे पीछे आएंगे ना, तो जो डेड बॉडीज पड़ी हुई है उनसे मैं रिसोर्सेज कलेक्ट कर लूँगा। ये एक सेफ चीज़ हो जाएगी मेरे लिए। अभी जल्दी से इस तरफ आ जाओ बच्चों, छोटे छोटे लाइन बना के चलो, अच्छे बच्चों की तरह लाइन बना के एकदम, हाँ ऐसे लाइन बना के अच्छे से आओ, अच्छे से। मैं ज़ॉम्बियों को बुला रहा हूँ, क्या ज़माना आ गया है। पर ऊपर जाने से अच्छा जब ये लोग अभी इस तरफ आ ही रहे तो मैं यहाँ से जल्दी से जाके वहाँ के रिसोर्सेज कलेक्ट कर ही लेता हूँ ना, तो जल्दी से भागता हूँ। ये इतना धीरे क्यों भागता माइकल, थोड़ी जिम विम जाया कर और बॉडी वॉडी बनाया कर। मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं बोलने का मतलब माइकल तेज भागा करना, रोनाल्डो बन, हाँ नहीं तो डोरेमोन बनेगा। उड़ के जाना है हमें तो, भाई आ रहे पीछे, निकलने तो दो यार, थोड़ा सब्र कर लो। मतलब लूटने भी नहीं दोगे, इतने बुरे कैसे हो सकते हो। इंसानियत नाम की कोई चीज़ नहीं है, इंसानियत तो नहीं, कम से कम ज़ॉम्बी नियत तो रखो। पर ज़ॉम्बी नियत क्या होती है भाई, तुम लोगों को पता है ज़ॉम्बी, वैसे ज़ॉम्बी नियत ही तो है उनकी, इसीलिए तो मार रहा है मुझे। चलो अभी मैं यहाँ से ऊपर चढ़ लेता हूँ। अब गाइस मैंने सारी चीज़ें तो चेक कर ली, पर मेरे पास सेवन पैकेज फूड है और अभी मुझे और चाहिए होगा, मतलब मुझे और ज़्यादा स्टोर में लूट करनी पड़ेगी और और ज़्यादा लूट करने के लिए मुझे ऐसे और ज़ॉम्बियों से लड़ना पड़ेगा। देख रहे हो किस्मत कितनी बेकार है, ज़ॉम्बी बहुत बेकार होते हैं। सोचा आप घर में बैठो गेम खेलो और बाद से आपकी बहन आके ज़ॉम्बी बन गई हो, भाई डर जाएगा बेचारा जो भी बंदा होगा, मेरी तो वाट लग जाएगी। अभी यहाँ से नीचे उतरते एकदम मस्त तरीके से, सिंपल भाई एकदम आराम से उतर गया। फिर से ऊपर क्यों चढ़ रहा हूँ भाई मैं, सीधे से नीचे उतर के मुझे जाना है अभी, आ, और बहुत सारे काम है। अभी यहाँ पे छुप जाता हूँ मैं और वो आ रहे ज़ॉम्बी। तो गाइस अभी मैं फिर से इन डेड बॉडीज़ के पास आ चुका हूँ, क्योंकि मैंने बहुत सारी डेड बॉडी लूटी नहीं थी। देखा मैंने बोला था ना, इसलिए मुझे पता था कि यहाँ पे और रिसोर्सेज मिल जाएँगी। तभी जिन जिन डेड बॉडियों को मैंने लूटा नहीं था उन लोगों को लूट लेता हूँ जल्दी से, एक एक करके लूटूंगा। भाई ये लोग आएंगे पीछे से, बहुत खतरनाक आएंगे, लूटने नहीं देते। वो आ रहा है, देखो मैंने बोला था नहीं,
ये चैन से जीने तक मत दो तुम लोग आने तो।
बेचारा मैं लूट रहा हूँ तो चैन से जीने भी नहीं देंगे। तो गाइस अभी मैं मैप में आ गया हूँ और मुझे दूसरी स्टोर ढूंढनी है मैप में। अभी दूसरी स्टोर जा चले जाते क्योंकि हमें बहुत सारा सामान चाहिए, हमें पूरे ज़ॉम्बी अपोकलिप्स में सर्वाइव करना है। तो ये रही एक स्टोर, हाँ इस तरफ, तो इसमें मुझे जाना है। यहाँ पे मैं मार्क लगा देता हूँ अब, पर मुझे जाने में बहुत टाइम लगेगा क्योंकि गाड़ी नहीं है मेरे पास अभी, ढिंचक पूजा को बुलाना पड़ेगा। तो गाइस हम पहुंच चुके दूसरे स्टोर में और सबसे अच्छी बात मुझे यहाँ से ना गोलियों की आवाज़ आ रही है, मतलब हो सकता है हमारी तरह यहाँ पे और सर्वाइवर्स हो, बट वो बुरी बात भी है क्योंकि हो सकता है वो सर्वाइवर्स मुझे मारने की कोशिश करे और वो मेरा सामान भी लूट सकते हैं। बट देखो अभी तो पहले ये इसका स्टोर तो खुले यार, एक तो ये लॉक करके रखते ही कम से कम पुराना वाला में तो कम से कम गेट में कांच लगा था तो वो तोड़ के चले गया भाई। इसमें मैं कहाँ से जाऊँगा, रुक जाओ पीछे से जाके देखते, मतलब मुझे पीछे से जाना पड़ेगा। नहीं यार कोई ना कोई तो तरीका होगा। गाइस मैं सोचा था वो स्टोर है बट वो स्टोर नहीं था, स्टोर तो ये सामने रहा और इसमें कांच की लगी है, मतलब फिर से मुझे वो नहीं यार ये खुल जाता है गेट, मतलब मैं सोचा था फिर से मस्त स्पाइडरमैन वाली फीलिंग ला के हम दीवार में चिपकेंगे, बट नहीं यहाँ पे तो गेट ही खुला है। चलो एक आध गेट तो खुला मिला कम से कम, ये अच्छी बात हो गई। अभी जल्दी से यहाँ के भी रिसोर्सेज ले लेते सारे। अभी आसपास मुझे तो नहीं लगता कोई ज़ॉम्बी होगा। ऑल राइट गाइस अभी मैंने कुछ और स्टोर्स भी लूट लिए। अभी मैं देखता हूँ मेरे पास क्या क्या अवेलेबल हो गया। ओके अभी मुझे पहले देखना है, कैंप फायर तो नहीं है मेरे पास, मतलब एक कैंप फायर है मेरे पास। क्लीन वाटर बहुत सारा हो गया है और ये food, okay packet package food हमारे पास 11 हो चुके हैं और व्हीकल रिपेयर किट तो अभी भी नहीं है। और वॉल है हमारे पास एक, ये भी बहुत अच्छी बात हो गई है। वेपन क्रेट आई थिंक मेरे पास सफिशिएंट सामान है अभी। ऑल राइट गाइस अभी रात होने वाली है और आज की रात मैं सोच रहा हूँ मैं यहीं पे बिताऊंगा। तो अभी सबसे पहले ये टेंट है, इसे थोड़ा ऊपर करके यहाँ से रोटेट करके यहीं पे लगा देते, क्योंकि आज हम लोग यहीं पे सोने वाले हैं। ये टेंट लगा दिया और मुझे चाहिए कैंप फायर, ये ऊपर थी ना कहीं, रुक जाओ, हाँ ये रही कैंप फायर। तो मैं इसे ना यहाँ से थोड़ा ऐसे कोने में करके लगा देता हूँ इस तरफ। हाँ यहाँ पे मैं कैंप फायर, थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा नीचे, ओके अब यहाँ पे कैंप फायर भी लगा दिया हूँ। अब देखो अब मुझे अपनी सिक्योरिटी के लिए थोड़ा बाहर वाले तरफ भी काम करना होगा थोड़ा सा। हाँ यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे जो है ना मुझे रखना ही पड़ेगी एक वॉल, ताकि कोई आ ना सके। तो वॉल ये रही थोड़ा ऊपर, हाँ ये तो यहाँ पे मैं एकदम सीधे से वॉल रख लेता हूँ ताकि कोई आए के मुझे परेशान ना करे।
और यहाँ पे मैंने वॉल रख दिया और ये एकदम सही है, यहाँ पे गेट भी नहीं है, पर चलो कोई नहीं, हम टाप के वो इधर उधर जा सकते और ज़ॉम्बी टाप नहीं सकते। सबसे अच्छी बात ये है हमारे लिए, मतलब अच्छी बात है यार, ज़ॉम्बी टाप तो नहीं सकते कम से कम। अभी तो ये टेंट छोटा सा अच्छा दिख रहा है। अगर सही बता रहा, ज़ॉम्बी को टापना आता ना तो ज़ॉम्बी वाट लगा देता है मेरी। और कोई टेंशन नहीं, माइकल भैया आज की रात यहीं पे बिता लेंगे। और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आगे बहुत खतरनाक खतरनाक चीज़ें होने वाली है, इसलिए सब्सक्राइब कर दो।